सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए दो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ लाई हूँ। ये हेल्दी होने के साथ साथ वज़न घटाने में भी आपकी बहुत हेल्प करेंगी। weight loss recipes हैं। तो फिर देर ना करते हुए चलिए हम अपनी आज की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे हम किन चीज़ों से बनाकर तैयार करेंगे। तो आज की रेसिपी का सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है oats. तो यहाँ पे मैंने चार बड़े चम्मच के करीब oats ले लिए हैं एक बर्तन में। उसके साथ ही यहाँ पे मैंने ले लिए हैं चार बड़े चम्मच के करीब डेट्स, जिन्हें हम खजूर भी कहते हैं, और इनके मैंने बीज निकाल दिए हैं, आप देख सकते हैं। अब ये भी हम इसमें डाल देंगे। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैंने ऐड करना है दूध। तो ये जो दूध है ये आधे लीटर के करीब है। ये देखिए, आधा लीटर दूध मैंने इसमें डाल दिया। ये बड़ा वाला ग्लास मैंने दूध का इस्तेमाल किया है। अब हम इसे पंद्रह मिनट बिल्कुल छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट तक ये रेस्ट कर लेगा। पंद्रह मिनट के बाद आप देखेंगे तो ये जो oats हैं अच्छी तरह से फूल चुके हैं। साथ ही जो हमने खजूर इस्तेमाल किए हैं, डेट्स इसमें यूज़ किए हैं, वो भी थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। तो हमें कुछ इसी तरह का चाहिए था। अब चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली रेसिपी हम बनाते हैं। उसके लिए यहाँ पे मैंने आधा मिल्क डाल दिया और आधा ये oats और खजूर डाल देती हूँ इसमें, और बाकी का जो आधा मिश्रण है वो हम उस बर्तन में ही रहने देंगे। ये देखिए, मैं इसे साइड में रख लेती हूँ। इस तरह से ध्यान रखें, oats और खजूर भी इसमें आने चाहिए और दूध भी। अब यहाँ पे जो मैं पहला वाला बना रही हूँ वो एप्पल फ्लेवर से बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक एप्पल ले लिया था, उसको अच्छी तरह से वॉश करके उसके छिलके को और बीज को निकाल कर हमने इस तरह छोटे-छोटे मीडियम टुकड़ों में से कट कर लिया है। तो अब इसे भी हम blender जार में डाल देते हैं। आज की रेसिपी हम बना रहे हैं इस अगारो के blender जार में। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं इसका पावर ऑन कर लेती हूँ और उसके बाद इसकी स्पीड ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। इसकी खासियत यह है कि जो भी चीज़ आप बना रहे हैं, जब वो अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएगी तो ये जार अपने आप रुक जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि हमारी जो भी चीज़ हम बना रहे थे वो ब्लेंड हो जाएगी। आज की रेसिपी में इस्तेमाल किए गए oats, अगारो का जार और पीनट बटर, इन सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ से इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। तो ये देखिए, बिल्कुल परफेक्टली ये ब्लेंड हो गया। अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ कितना थिक और कितना स्मूथ बना है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब मैं इसको गार्निश करती हूँ। थोड़े से अखरोट को बिल्कुल चॉप करके मैंने यहाँ पर ले लिया है और उससे इसको गार्निश कर देती हूँ। तो बस ये बिल्कुल रेडी है ठंडा ठंडा कूल कूल पीने के लिए। अब हम अपना दूसरी smoothie की ओर चलते हैं। तो दूसरी smoothie बनाने के लिए मैंने वही वाला blender जार ले लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक केला ले लिया था, वो हमने इसमें डाल दिया। अब जो बाकी का हमारा मिश्रण था oats, खजूर और दूध का, वो हम इसमें डाल देंगे।
देखिए दोस्तों, smoothie आपको थिक चाहिए तो दूध का इस्तेमाल थोड़ा कम करें, अगर थोड़ी सी पतली smoothie पसंद करते हो तो दूध का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है ये पीनट बटर, तो इससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़ जाएगा, बहुत टेस्टी लगता है इससे ये। साथ ही ये पीनट बटर weight loss में काफ़ी हेल्प करता है हमारी। हमने इन दोनों रेसिपीज़ में शुगर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। अगर आपके पास खजूर नहीं है तो आप यहाँ पर शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसे भी हम प्रॉपरली ब्लेंड कर लेते हैं और हमारी दूसरी वाली smoothie बनकर भी बिल्कुल रेडी है। दोनों ही बहुत टेस्टी, फ्रूट से भरी हुई और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो ये देखिए, मैं इसे भी आपको सर्व करके दिखाती हूँ और इसे मैं गार्निश करूँगी थोड़े से चॉप किए हुए बादाम के साथ। तो उम्मीद है ये बहुत ही आसान सी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी और 10 से 15 मिनट तो आपके पास ज़रूर होंगे अपने हेल्थ पे ध्यान देने के लिए। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी कमेंट्स में लिखकर बताइएगा कि आपको ऐसी और रेसिपीज़ चाहिए या नहीं।